हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए निकली डिस्ट्रिक्ट जज की लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और लॉ ग्रेजुएट्स के लिए ये जो वैकेंसीज निकली हुई हैं तमिलनाडु में डिस्ट्रिक्ट जज की, उनके बारे में डिटेल से जान लेते हैं। तो सबसे पहले ऑफिशियल नोटिफिकेशन कैसे प्राप्त करेंगे, तो आपको तमिलनाडु गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा T N dot G O V dot in पर। उसके बाद इसके जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ऑप्शन पर आना होगा, जिसमें कि सबसे ऊपर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा direct direct recruitment for the post of district जज entry level in the Tamil Nadu state judicial service. और इसकी जो लास्ट डेट है वो है थर्टी फर्स्ट जुलाई two thousand twenty three. यहाँ पर क्लिक करके आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाएगा। इस पेज का जो लिंक है हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा देंगे। तो चलिए इसकी और डिटेल्स जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु के द्वारा जारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जिसमें लॉ ग्रेजुएट्स के लिए डिस्ट्रिक्ट जज की वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो इसकी जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं वो हैं, देखिए फर्स्ट जुलाई 2023 से लेकर के थर्टी फर्स्ट जुलाई 2023 तक आप ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और इसकी जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो भी ऑनलाइन पे कर सकते हैं। इसका जो प्री एग्जामिनेशन होगा वो थर्टी सितंबर 2023 को होगा और जो आपका मेंस एग्जामिनेशन है दो दिसंबर से लेकर तीन दिसंबर 2023 तक होगा। उसके बाद जो इंटरव्यू है वो थर्टी फर्स्ट जनवरी 2024 को होगा। तो दोस्तों, यहाँ पर जो पोस्ट का नाम है डिस्ट्रिक्ट जज है और अगर बात करें कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है तो 50 हैं। पे स्केल की बात करें तो 51,550 से लेकर के 63,070 का है, प्लस अलाउंस एक्स्ट्रा मिलेंगे, मीन्स अच्छी सैलरी यहाँ पर आपको मिलने वाली है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर कि क्वालिफिकेशन क्या है और इसके लिए एज क्या है। तो क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास लॉ डिग्री होनी चाहिए बीसीआई अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट या फिर यूनिवर्सिटी से, प्लस सेवन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए as a practising advocate. Age की बात करें तो दोस्तों 35 ईयर्स से लेकर के 47 ईयर्स एज तक के जो कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ पर दोस्तों मुख्य बात की अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं वो भी फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, ऐसा नहीं कि केवल तमिलनाडु के लोग ही फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें दोस्तों तो यदि आप तमिलनाडु के रहने वाले हैं, किसी भी रिजर्व कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं तो आपको कोई फीस नहीं पे करनी है। लेकिन यदि आप तमिलनाडु में जनरल कैटेगरी के हैं या फिर किसी अदर स्टेट के किसी भी कैटेगरी के हैं, आप अदर स्टेट में किसी भी कैटेगरी के हैं तो उस समय आपके लिए यहाँ पर टू थाउजेंड रुपीज़ फीस पे करनी होगी। मीन्स अदर स्टेट वालों को देना है यहाँ पर टू थाउजेंड और जो रिजर्व हैं कैटेगरी तमिलनाडु की उनके लिए फ्री है।
अब बात करें अगर सिलेबस और Exam Pattern की दोस्तों, तो इसी नोटिफिकेशन में आपको सिलेबस और इसका Exam Pattern दिया गया है, जिसे कि आप डिटेल से पढ़ सकते हैं। इस नोटिफिकेशन को कैसे डाउनलोड करेंगे वो भी जानकारी हमने आपको पहले उपलब्ध करा दी है। बहुत बहुत धन्यवाद।